Hello friends, this is Bhuvan Pratap Mishra and welcome back to another video. आज हम बात करेंगे jack ma के बारे में। अगर आप jack ma को नहीं जानते तो मैं बता दूं, he is a Chinese business magnate and founder of alibaba group. इनका जीवन अपने आप में ही एक मोटिवेशनल स्टोरी है, तो आज हम इनके बारे में बात करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। आप मुझे instragram पर फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम है bhuvan pratap mishra के नाम से। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। Jack ma का जन्म 10 सितंबर 1964 को चीन के एक छोटे से गांव में हुआ था। Jack ma के माता-पिता पारंपरिक गानों पर गा बजाकर अपनी जीविका चलाते थे। Jack ma को बचपन से ही अंग्रेजी सीखने की बहुत इच्छा थी, इसलिए वो हांगझाऊ इंटरनेशनल होटल में साइकिल से जाते थे, जहां बड़े-बड़े विदेशी नागरिक आते थे। Jack ma अंग्रेजी सीखने के लिए उन लोगों से पहले अपनी टूटी-फूटी अंग्रेजी में बात किया करते थे। चीन में अंग्रेजी भाषा को उतना जरूरी नहीं माना जाता था, परंतु जब Jack ma ने कुछ अंग्रेजी बोलना सीख लिया तो उन्होंने दूसरे देशों से आने वाले विदेशी लोगों के लिए एक टूरिस्ट गाइड के रूप में काम किया। ऐसा करते करते उनकी इंग्लिश बहुत ही अच्छी हो गई। उन्होंने यह काम लगभग 9 वर्ष तक किया। Jack ma ने Hangzhou institute of electronic engineering में अंग्रेजी शिक्षक के रूप में काम किया था। टूरिस्ट गाइड का काम करते करते उनका एक अच्छा विदेशी मित्र बना। Jack ma का असली नाम मा यू था, पर चीनी भाषा में इसे बोलना बहुत ही मुश्किल था, इसलिए उस विदेशी मित्र ने उनका नाम Jack ma रख दिया। तब से उनको Jack ma के नाम से जाना जाने लगा। उसके बाद Jack ma ने नौकरी ढूंढना शुरू किया। Jack ma ने 30 से भी ज़्यादा नौकरियों के लिए कोशिश किया, पर उन्हें हर जगह से बस नाकामी ही मिली। उन्होंने एक बार पुलिस की नौकरी के लिए कोशिश किया, पर उन्हें देखते ही मना कर दिया गया। जब केएफसी का रेस्टोरेंट उनके शहर में पहली बार खुला तो उन्होंने केएफसी में नौकरी के लिए ट्राई किया, पर वहां जिन 24 लोगों ने नौकरी के लिए अप्लाई किया था उनमें से 23 लोगों का नौकरी में सिलेक्शन हो गया, लेकिन इनका नहीं हुआ। इससे यह पता चलता है कि उनका जीवन कितना संघर्षपूर्ण था। Jack ma ने 1994 में पहली बार इंटरनेट के बारे में सुना। Jack ma 1995 में अपने दोस्तों की मदद से इंटरनेट के विषय में जानकारी लेने के लिए अमेरिका गए। अमेरिका में उन्होंने पहली बार इंटरनेट देखा और चलाया। उन्होंने इंटरनेट पर सबसे पहले बियर शब्द को सर्च किया। वहां उन्हें बियर शब्द के बारे में अन्य अन्य वेबसाइट्स के कई प्रकार की जानकारी मिली। उन्होंने जब अच्छे से ध्यान दिया तो देखा कि इंटरनेट पर चीनी भाषा में इसके विषय में कोई जानकारी नहीं है और इस प्रकार उनके दिमाग में एक आइडिया सूझा। यहाँ तक कि उन्होंने चीन देश के विषय में भी इंटरनेट पर सर्च किया। इसके विषय में भी ज़्यादा इंटरनेट पर जानकारी न मिलने के कारण उनको लगा कि चीन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में काफ़ी पीछे है। Jack ma और उनके अमेरिकी मित्र ने मिलकर चीन की जानकारी से भरा हुआ अपना पहला एक वेबसाइट बनाया। बनाने के कुछ ही घंटों के अंदर Jack ma को कुछ चीनी लोगों के ईमेल आने लगे। उसी वर्ष 1995 में Jack ma, उनकी पत्नी और कुछ दोस्तों ने मिलकर कुछ पैसा जमा किए और एक वेबसाइट बनाने की कंपनी शुरू की, जिसका नाम उन्होंने रखा चाइना येलो पेज। इस कंपनी को शुरू करने के लिए सभी दोस्तों ने मिलकर लगभग बीस हजार डॉलर जमा किए थे। इस कंपनी का मुख्य काम था दूसरी कंपनियों के लिए वेबसाइट बनाना। 3 साल के अंदर उसी कंपनी को 3 लाख डॉलर का मुनाफा हुआ और जैक और उनकी टीम ने उसके बाद चीन की कंपनियों के लिए वेबसाइट बनाना शुरू किया। Jack ma का कहना था कि जब वे अपने दोस्तों के साथ वेबसाइट का काम करते थे तो उन्हें टीवी और ताश खेलना पड़ता था। ऐसा इसलिए क्योंकि उस समय का इंटरनेट स्पीड इतना स्लो हुआ करता था कि आधा पेज बनाने में तीन से साढ़े तीन घंटे लग जाते थे। Jack ma ने अपने 33 वर्ष की आयु में अपना पहला कंप्यूटर खरीदा था। उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में China international electronic commerce centre द्वारा स्थापित एक आईटी कंपनी में भी काम किया, पर उसके बाद वे वहां से काम छोड़कर अपने सत्रह दोस्तों की टीम के साथ दोबारा अपने जन्म स्थान हांगझाऊ लौट आए। उसके बाद उन्होंने अपनी पहली B to B e commerce website की शुरुआत की। Jack ma कहते हैं वो सैन फ्रांसिस्को में एक कॉफ़ी शॉप में बैठे थे। वैसे तो अपनी वेबसाइट का नाम अलीबाबा रखने का मन उनका पहले से ही था, पर उन्होंने शॉप के एक वेटर से पूछा, क्या तुम अलीबाबा के विषय में जानते हो? तो जवाब आया, खुलजा सिमसिम। उसके बाद उन्होंने कई भारतीय, अमेरिकी और अन्य देशों के लोगों से भी वही सवाल पूछा, तो उन्होंने पाया कि सभी लोगों को अलीबाबा के विषय में पता था। बस उसके बाद उन्होंने अपनी कंपनी को अलीबाबा ग्रुप्स के नाम से शुरू किया। उसके बाद से अलीबाबा ग्रुप ने पूरे विश्व में अपना नाम बना लिया और 240 देशों से भी ज़्यादा देशों में आज अपना कारोबार कर रहा है। फोर्ब्स के अनुसार Jack ma आज वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन की लिस्ट में फिफ्टी सेवन्थ रैंक पर आते हैं। उनकी नेटवर्थ 25.5 बिलियन है।
अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा और हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए। हम आपको इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो प्रोवाइड करते रहते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये था वीडियो का अंत। Thanks for watching.